मैं आपको एक इग्जाम्पल देता हूँ 1985 से अब तक भारत में 17 बार मुख्यमंत्री पद की सपत हो चुकी है 1985 से अब तक कितनी बार? 4 बार राश्टपती सासन लागू हो चुका है लेकिन आपके जौनपुर जिले में चकबंदी अधिकारी के हाँ एक मुकदमा 1985 में आया था वसियत का और उसमें केवल ये तैं करना था कि वसियत करने वाला 31 मार्च को मरा कि 2 अपरेल को मरा केवल इतने तैं करना था कि वसियत करने वाला 31 मार्च को मरा कि क्योंकि दो लोगों ने उसकी वसियत करा रखी थी एक आदमी ने 31 मार्च को वसियत कराई दूसरे आदमी ने 2 अपरेल को कराई और वास्तिविक्ता ही है कि 1 अपरेल को खतम हो गए 37 साल हो गए 37 साल हो गए आज तक ये नहीं तेह हुआ कि वो वसियत करने वाला 31 मार्च को मरा कि 2 अपरेल को मरा आज अगर 2023 में वो तैभी हो जाए तो जो लोग लाग के स्टुडेंट है CEO के बाद SOC के हाँ मामला जाता है SOC के बाद DDC के हाँ जाता है DDC के बाद High Court जाता है High Court में Single Bench को जाता है उसके बाद Division में भी आप वहाँ पे अपील कर सकते हैं उसको Revision कहते है वहाँ से भी हो जाए तो सुप्रिम कोड जा सकता है यानि 37 साल में चकबंदिया दिकारी के हाँ है अगर इसी स्पीड से चला तो लगबख 47 साल और चले गओ अब आप सोचो बहुत ध्यान से समझे जिस व्यक्ति ने वास्तों में वसियत कराई थी अगर उसको 47 साल के बाद वो जमीन मिल भी गई तो उसको मिला क्या अर यह तो उसी की जमीन थी यह तो उसी की थी लेकिन जिसने इतने दिन कबजा करके रखा हुआ है उसने जोत रहा है, बो रहा है, किराईप उठा रहा है हमारे आपके जीवन में जो अशान्ती है न ध्यान से कभी आप सोचना उस अशान्ती के रूट काज पे जाईए आप तो उस रूट काज का मूल कारण है घटिया नियम का नौग इस देश में 30 हजार लोग साल में मर्डर से मरते है बेटा जरा पीछे से सुन लो 30 हजार लोग पर येर भारत में मर्डर से होते हैं अब जहार आपस में दुस्मनी वही मर्डर हो गया और 15,000,000 लोग रोड आपस में से दुस्मनी से और लाख उसमें से एक लाख लोग सड़के गड़ों से मरते हैं तो जो सड़क का गड़ा हुआ वो क्यों हुआ ब्रश्टाचार अब ब्रश्टाचार का मूल कारण गटिया कानून हमारे यहां ब्रश्टाचार और अपराद के खिलाफ कानून बनाते समय हम कभी देखते नहीं कि बाहर चल क्या रहा है मेरे हाथ में ये अमेरिका की फेडरल पिनल कोड है जैसे इंडिया में इंडियन पिनल कोड चलता है ऐसे अमेरिका में फेडरल पिनल कोड चलता है भारत में किड्नैपिंग की जो सजा है वो तीन से साथ साल किये अमेरिका में पचास से सौ साल किये और एक को किड्नेप किया तो भी साथ साल दो कि किया तो भी साथ साल पांच को किया तो भी साथ साल दस को किया तो भी साथ साल अमेरिका में एक को किड्नेप किया तो पचास दो को किया सो तीन को किया देड़ सो चार किया दो सो पांच के डाई सो हमारे हाँ सुब्रत राय सहारा ने 16 लाक लोग का पैसा लूट लिया सहारा चिटफंड स्कैम सुना होगा आपने पता नहीं कोई पीडित भी होगा आप लोग का जानने वाला कोई 16 लाक लोगों का उसने पैसा लिया डुबो दिया आज तक 16 साल की भी सजा नहीं हुई थाइलेंड में एक वेक्ति ने 16,000 लोग का पैसा लिया था थाइलेंड में एक आदमी ने चिटफंड कंपनी मनाई डबल करने का अफर दिया 16,000 लोगों ने इन्वेस्ट किया उसका बाद भाग गया एक लाख एक तालिस हजार साल सजा हुई उसको कितने की आपनों थोड़ा गूगल क्या करिए स्मार्ट फोन का यूज नॉलिज बढ़ाने के लिए करिए स्मार्ट फोन का यूज ये देखने के लिए करिए कि भारत में जो समस्या है इस समस्या का मूल कारण क्या है उसका स्थाई समधान क्या है हमारे देश में अगर मकान पे कब्जा हो जाए तो अपना मकान अपना खुद का मकान छुडाने में 50 साल लग जाता है डिस्टिक कोट, हाई कोट, सुप्रीम कोट जितने का मकान नहीं होता उससे ज़ड़ा खर्च हो जाता है छुड़ाने में अपना मकान इस देश में पांच करोड मुकदमे चल रहे हैं इस समय, पांच करोड मुकदमे चल रहे हैं इसका मतलब पांच करोड परिवार टेंशन में है की नहीं? एक परिवार में आना नेवरेट 6 लोग होते हैं यानि 30 करोड़ लोग मुकदमों की कारण टेंशन में हैं और ध्यान रखिए जब मुकदमा चलता है एक पक्षुसका लाभार्थी होता है और एक पक्षुसका पीडित होता है जो लाभार्थी होता है हमेसा वो पावर्फुल वाला होता है जैसे अगर मैं आपके जमीन पे कबजा कर लूँ तो मैं नहीं चाहूंगा मुकदमा जल्दी खतम हो लेकिन आप चाहोगे जल्दी मुकदमा खतम हो जाए तो कमजोर चाहता है जल्दी मुकदमा खतम हो जाए मजबूत चाहता है मुकदमा लंबा अब ये बताईए अगर ये 50 साल मुकदमा चल रहा है तो ये कमजोर के पक्ष में है कि मजबूत के पक्ष में है और सम्मिधान कहता है न्याय देना है अंतिम व्यक्ति को नयाय देना है अंतिम व्यक्ति को नयाय कैसे मिलेगा जुडिशल रिफॉर्म करना पड़ेगा कानून बनाना पड़े तो जब समान अधिकार की बात हो रही थी तो जब एक इंडियन पिनल कोड हो सकता है तो एक Indian Civil Code भी हो सकता है लेकिन जो एक Indian Penal Code है वो एक तो है एक भारत स्रेष्ट भारत के लिए एक कानून के साथ दूसरी टर्म्स क्या है स्रेष्ट तो हमारा Indian Penal Code Federal Penal Code की तुल्ला में स्रेष्ट नहीं है इसलिए जो समस्या भारत में हो अमेरिका में आप लोग Google करिये कुछ दिन पहले एक आजमी ने सर्ट दूसरी बार चुराया था उसको 25 साल सजा हुई अमेरिका में Google करना स्मार्टफोन को यूज करिये और मैं बार-बार क्यों कह रहा हूँ हाइवे बनाने की लागत होती है आप सारे युवा हो आप भविश्य हो आप भारत के फ्यूचर हो आप इसको समझिए हाइवे बनाने में करोडों खर्च होता है एरपोर्ट बनाने में करोडों खर्च होता है express way बनाने में करोड़ों खर्च होता है pull बनाने में ऐसी कोई योजना बताईए जिसमें पैसा खर्च नहीं होता है कोई एक चीज ऐसा है कानून कानून बनाने की कोई लागत नहीं और लाब पूरे देश को लाब पूरे इस देश में अगर आप मैं पहले इंजीनियर था, मैं मारूती में था वहाँ पे सर बड़ी अच्छी प्रैक्टिस थे जापान में क्या करते हैं हर समस्या की रूट का जिनालसिस करते हैं केवल मसीनों की नहीं इसलिए आप ध्यान रखिये जो जैपनीज गाड़ियां होती है एक बार जो प्रावलम आई सब को बुला लेंगे बैट जाइए नट फेल हुआ हाँ, क्यों हुआ क्या नट की क्वालिटी अच्छी नहीं थी या नट को लगाने वाला मिस्टरी अच्छा नहीं था अगर नट की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो क्यों मेटियल खराब है अगर नट लगाने वाले ने लापरवाही कर दिया इसका मतलब मैन खराब है उनका कहना है कि पूरी उन्होंने पांच चीजों पर फोकस किया मैन, मेटियल, मेथर्ड, मसीन और मनी 5M उसको फार्गुला कहते उनका कहना है आज जापान जो दुनिया की सबसे बड़ी पावर बनी इसका कारण ही था उन्होंने मैन को अच्छा बनाया मेटियल को अच्छा बनाया मेथर्ड को अच्छा बनाया मसीन को अच्छा बनाया इसलिए आज की डेट में वो सुपर पावर हो गया बम गिरा था इसके बाद भी सुपर पाउर हो गया दूसरा एक्जाम्पल पचास साल के पहले दुबई एक रेगिस्तान था पूरा रेगिस्तान कुछ नहीं था दुबई में 1975 के पहले कुछ था ही नहीं उन्होंने केवल एक काम किया नियम कानून अच्छे बते बनाएगा उन्होंने करप्शन और क्राईम के खिलाब बड़े स्टिंजट कानून बनाएगा ला एन और्डर मेंटेन करने के लिए बहुत स्टिंजट कानून बनाएगा इसलिए वहाँ न चोरि है न अपहरण है किसी भी तरीके का crime नहीं है और ध्यान रखिए जहां crime खतम हो जाता वहां का development हो जाता है जहां corruption crime खतम हुआ वहां का development बहुत तेजी के साथ होता है अब आप सारे युवा हो इसलिए मैं आप लोगों से चाहता हूँ कि आप इस बात पे थोड़ा चिंतन करे और root का जिनल्सिस करे social media का use करे और उसको राष्टहित के कारियों के लिए use करे